आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Identify the person who laid foundation forunderstanding of tropical communities and their succession, environmentalresponses of plant population, etc. यहाँ पे बोला गया है कि ऐसे इंसान कौन थे जिन्होंने फाउंडेशन और understanding of the tropical community और उनके सक्सेशन और environmentalresponses के ऊपर जो है थीसिस निकाला था। तो बेसिकली ये एक ऐसे आदमी थे या फिर ऐसे साइंटिस्ट थे जिनका नाम था रामदेव मिश्रा। और ये रामदेव मिश्रा जो है ये बेसिकली इंडियन थे, जिनको फादर ऑफ इकोलॉजी के नाम से जाना जाता है। और इसी साइंटिस्ट की वजह से क्या हुआ था कि जो इकोलॉजी के प्रोसेसेस थे, जो मेन प्रोसेसेस या फिर अंडरस्टैंडिंग थे, जैसे फॉर एग्जांपल जो tropical communities होते हैं और कम्युनिटीज कैसे डिवाइडेड होते हैं, उनमें कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, वो सारे चीज़ें जो है वो इन्होंने निकाला था या फिर कंडक्ट किया था। साथ ही सक्सेशन कैसे होता है, जहाँ पे एक बैरन लैंड से स्टार्ट करते हुए कैसे एक प्रोसेस में पूरा क्लाइमैक्स कम्युनिटी फॉर्म होता है, ये सारा चीज़ जो है वो उन्हीं ने कहा था। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो environmentalresponses यानी जो फैक्टर्स होते हैं, एबायोटिक या फिर बायोटिक फैक्टर्स, ये दोनों भी कैसे इफेक्ट करते हैं इनके प्रोसेसेस, ये सारी चीजें भी रामदेव मिश्रा ने ही कहा था। इसलिए हमारा करेक्ट आंसर अकॉर्डिंगली हो जाता है रामदेव मिश्रा, जिन जो कि ऐसे पर्सन थे जो कि फादर ऑफ इकोलॉजी होने के साथ साथ बहुत से इकोलॉजी के कंट्रीब्यूशंस इन्हीं के नाम किए गए थे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।